जैन दोस्तों स्वागत है आप सभी क्या दें फिर से हमारे यूट्यूब चैनल दी कॉंट्री पर में तो आज हम एक नई चीज़ सिखेंगे कि दो परिमे संख्याओं के भी समदूरस परिमे संख्या कैसे गयात करें ठीक तो ऐसा कोशन आपने एक्जाम में देखा होगा तो तो हम इसको कैसे करेंगे इसके बारे में आज जानेंगे तो सिंप्ली मैं बिना टाइम वेस्ट की यही डारेक्ट कोशन पर आता हूँ जैसे कि दो संख्याओं दी होती हैं दो परिमे संख्याओं दी होती उनके बीच हमें समदूरस संख्याओं गयात करना है तो जैसे मैं step by step ये rules follow करेंगे तो हमें जो संदूरा संख्याए हैं वो मिल जाएंगी ठीक इसको आप और खास बात कि आप इन सवालों की practice जरूर 102 बार कर लें या 3-4 बार तो जरूर ही करें ठीक इससे क्या होगर कि आप सवाल भूलें के नहीं और हर step आपके दीमार्प में बैठ जाएगा तो चलिए शुरू करते हैं तो पहला कोशन है कि माइनस दो बटे तीन और साथ बटे चार के मद चार संदूरा संख्याए हमें गयाद करनी है ठीक तो आप सबसे पहले तीन बारा बारा एलसी हमाएगा तो अगर इसको चार से और इसको तीन से गुड़ा कर ले तो इसके जो हर उंग्यों बराबर हो जाएंगे तो हमने क्या कि माइनस दो बटे तीन और साथ बटे चार का हर बराबर करने पर यह देखिए मैंने यहाँ पे हर आरती ही बारा और 21 बटे बारा आ गया ठीक अब हमने क्या किया हर बराबर कर लिया तो पहला इस टिप क्या हो गया इन जो संख्या दी होती उनका हर बराबर करना होता है तो हर बराबर कर लिया अब आप एक फिगर ड्रॉ कर लीजे समझने के लिए कि ये मान लिए संक्यारेप माइनस आठ बटे बारा ये वाली ठीक और इधर 21 बटे बारा ठीक अब हमें कितनी सम्दूरत संक्या चाहिए चार एक दो तीन चार चार चाहिए आपने मार्किंग कर ली अब देखी कितने भाग बनाएगी तो यहां से यहां तक एक भाग दो भा ठीक ये एक भाग दो भाग तीन भाग चार भाग पांच भाग यानि चार संदूरत संक्याएं ग्यात करनी है तो हमें पांच भाग मिलेंगे ठीक अब पांच भाग मिल रहे हैं तो आप क्या करिए कि इसी पांच को इन दोनों में गुड़ा कर दीजे तो यह देखी हमने C5 को अंस औरहर में गुडा कर दिया तो –40 बटे 60 आ गए अब ऐसे ही हमने दूस्सी वली संख्या में भी जितने भागों में बाट रही है उसी संख्या को अंस औरहर में गुडा कर दिया तो 105 बटे 60 आ गया ठीक तल सबसे पहले हमने क्या किया था हर बराबर किया था ठीक हर बराबर करने के बाद दोनों संख्याओं में जितने भाग हमको मिल रहे हैं उसका अंसर हर में गुड़ा करते हैं ठीक आप ऐसे भी समल लीजिए अगर जितनी भी संदूरा संख्याओं निकाल ली उसमें प्लस एक कर दीजिए च अंसों का अंतर ग्याद करना है तो अंस का अंतर आराम से ग्याद करनेंगे तो 105 बड़ी संक्या है ठीक तो ये 105 और अंतर ग्याद करना है तो माइनस का साइन और ये माइनस 40 तो लिखा हुआ है तो जब bracket खोलेंगे तो minus minus प्लस हो जाएगा तो 105 और 40 यानि 145 तो अंसो कांतर कितना है 145 बस इसके बाद 145 अंसो कांतर आगे अब इसके बाद जितने भागों में बाट रही है यानि एक, दो, तीन, चार, पाँच पात भागों में बाट रही है न तो जितने भागों में बाटे उसको इससे डिवाइड कर दो ठीक इसको इससे भाग दे दो तो भाग देने के बाद हमको कितना मिला 29 बस यहां से आपका सवाल बहुत ही easy हो जाता है ठीक बस इसमें क्या करना है कि आपको अब मतलब जितनी भ आप उत्तर को जोड़ते जाएंगे संदूर संख्या मिलती जाएंगी ठीक तो चलिए दिखाता हूँ कैसे यह होता है तो 29 हमको answer मिल गया इससे भाग देने पर ठीक तो पहली संख्या आप ग्याद करेंगे तो इधर माइनस 40 बटे 60 आप left size से लिजे तो हमने इसमें 29 29 पूरे में नहीं करना हमें सिर्फ uns में जोड़ना है इसका ध्यान रखिएगा कि आप यहाँ पे LCM लेगे करते तो गलत हो जाएगा हमें सिर्फ uns में add करना है जो भी उसका उत्तर आएगा तो हमने इसको add किया तो यह minus 40 है plus है तो minus हो जाएगा तो minus 11 बटे 60 हो गया तो ऐस कैसे ही जो संख्या मिलती है उसमें उसमें फिर हम 29 को add करेंगे तो हमारा 18 बटे 60 हा गया ठीक तो पहली संख्या मिल गया दूसरी संख्या तीसी संख्या कैसे गया तो जो हमको यहां से उत्तर मिला था 18 बटे 60 इसमें फिर 29 जोड़नेंगे तो 47 बटे 60 मिल गया ठीक यह हो अब चौती संख्या कैसे मिलेगी तो यह 47 बटे साथ जो उत्तर मिला था इसे में 39 जोड़ देंगे तो 76 बटे साथ मिल जाएगी ठीक तो देखिए हमको 4 संख्या गयात करनी थी और 4 संख्या हमें मिल गई और पाँचवी संख्या तो इसमें दी हुई है मतलब दी हुई है कि अगर हम लोग 29 कितना 76 में अगर 29 हम लोग एड़ करेंगे ठीक 76 में 29 एड़ करेंगे तो हमारे 105 बटे साथ आना चाहिए तो 9 6 15 15 15 का पांच से एक आया या हासिल एक आया ठीक तो और 7 2 9 9 1 10 यानि 105 बटे साथ आ गया पाच्वी संख्या जो हमें यहां पे पहले सही निकली हुए तो इसका मतलब कि यह हमारा सवाल सही है तो ऐसे ही हमें देखे चार संख्यां मिल गई हैं तो ऐसे ही आपको step by step follow करना है और यह सवाल आसानी से हो जाएगा वीडियो में अंते तक बहने रहने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद अगर आप चैनल पे नए है जरूर करिए और इस वीडियो को लाइक भी करिए शेयर भी करिए धन्यवाद